नमस्कार दोस्तों, जय श्री राम। क्या मुंबई पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर का हिस्सा है जो आप मुंबई में किसी को नहीं आने देंगे? Sanjay Raut जी, Sanjay Raut ने कहा यह बात Kangana Ranaut के लिए कि मुंबई मत आना। भाई तुम कौन हो? भारत का हिस्सा नहीं है, मतलब shiv sena, ओप्स स्क्रिप्ट ठीक करो, shiv sena जो कहेगी वही है, उसी के हिसाब से लोग मुंबई में आएंगे जाएंगे। भारत से कटके अलग हो गया क्योंकि तुम्हारी सत्ता आ गई। और क्या कंगना ने कहा कि मुंबई पुलिस पे भरोसा नहीं है? मैं खुद कहता हूं मुझे मुंबई पुलिस पे भरोसा नहीं है, महाराष्ट्र पुलिस पे भरोसा नहीं है। कैसे 24 वो सस्पेक्टेड लोग को कोर्ट ने छोड़ दिया? क्योंकि महाराष्ट्र सीआईडी ने पालघर के संतों के लिए जिनको पकड़ा था उनको जो है चार्जशीट उनकी नहीं बनाई। क्यों नहीं बनाई? एक शुरू से ही सुशांत सिंह राजपूत केस को बॉलीवुड माफिया आत्महत्या करने पे तुला हुआ और पता नहीं किसी ने उसको लटकते हुए नहीं देखा, फंदे पे सिर्फ एक आदमी ने देखा और बोला वो आत्महत्या करके टंगा हुआ था। जब मुंबई पुलिस ने सुशांत सिंह राजपूत को फंदे से लटकते हुए नहीं देखा, फिर कैसे मान लिया कि वो आत्महत्या है? कैसे मान लिया? जब आत्महत्या या मौत की टाइमिंग पोस्टमार्टम रिपोर्ट में नहीं है तो कैसे मान लिया मुंबई पुलिस ने, महाराष्ट्र पुलिस ने कि आत्महत्या है? कैसे मान लोगे? जो चोट है उसके बारे में जब पोस्टमार्टम रिपोर्ट में मेंशन नहीं है तो कैसे मान लिया? सवाल और कोई पलट के सवाल पूछे तो तुम कहोगे कि मुंबई मत आना, क्योंकि मुंबई में ये जो ड्रग माफिया और ड्रग माफिया पूरे मुंबई को बर्बाद कर रही है, देश की आर्थिक राजधानी को बर्बाद कर रही है और तुम्हारे शासनकाल में सब कुछ हो रहा है और महाराष्ट्र पुलिस चीजों को दबा रही है, उसको कोई एक्सपोज करेगा तो तुम कहोगे मुंबई मत आना। शुरू से Sanjay Raut का कैरेक्टर संदेहास्पद मुझे लगता है। सुशांत सिंह मौत की राजपूत की जब परत दर परत इन्वेस्टिगेशन हो रही थी, यह आदमी सुशांत सिंह राजपूत और उनके पिता के रिश्तों के बारे में उलूल जुलूल बातें करता है। किस बिना पे बात कर रहा है? कौन होता है यह आदमी बात करने वाला? Sanjay Raut बार बार सुशांत सिंह राजपूत की बहनों के लिए और उनके रिश्तों पे सवाल उठाता है और एक सुनियोजित ढंग से रिया और उन लोगों को प्रोटेक्ट कर रहा है। किस आधार पे?
मैं किसी पत्रकारिता के ट्रायल के विरोध में हूं, मगर एक ट्रायल यह भी तो हुआ है ना पूरे सुशांत सिंह राजपूत केस में कि उसने आत्महत्या ही की है। किस बेसिस पे? कोई तर्क? क्या मैं पूछ सकता हूं कि जिस बेड से सुशांत सिंह राजपूत तथाकथित रूप से लटके थे, जिस बेड, जो बेड था वहां से वो आत्महत्या के प्लेस से वो बेड महाराष्ट्र पुलिस ने क्यों उठाया? सुना है आज तक कोई आपने केस कि जिस रूम में आत्महत्या या हत्या जैसी बात हुई हो उस रूम के एक एक कॉर्नर पे नई पेंट लग जाए? कैसे कर सकती है ये कोई जांच करने वाली टीम? एक एफआईआर तक तो रजिस्टर्ड नहीं होता आपसे, किस बेसिस पे आपने किया? कई सवाल हैं, परत दर परत। मूल सवाल, Kangana Ranaut गलत हो गई जब उसने ये कहा, और एक ट्रेंड चल रहा है कंगना पागल है, क्योंकि Kangana Ranaut ने Sanjay Raut के बयान पे पलटवार करते हुए कहा कि मुझे अचानक ऐसा क्यों लगने लगा कि जैसे मुंबई जो है वो पीओके में है। क्या गलत बोल दिया? इस देश में जब नसीरुद्दीन शाह कहता है कि उसे भारत में डर लगता है, वाह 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 वाह, freedom of expression is in danger, वाह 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 वाह, क्या बात बोली नसीर साहब। आमिर खान कहते हैं मेरी पत्नी को डर लगता है भाई हिंदुस्तान में, और जहां तक मुझे पता है मुंबई भी उसी का हिस्सा था, और आमिर खान अपनी पत्नी के साथ मुंबई में ही रहते हैं, यानी मुंबई में भी उन्हें डर लगता है। उन्हें तो नहीं कहा गया कि मुंबई मत आना दोबारा। इतना सेलेक्टिव फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का स्टाइल रहेगा। वो एक बॉलीवुड की जमात है, सारा अली खान नेपो किड, कौन जानता है तुम्हें, हो कौन? अगर सैफ अली खान का नाम हटा दे तो तुम को हो कौन बे? एक घटिया सी तुच्ची सी एक्ट्रेस, ना एक्टिंग आती है ना एक्सप्रेशन। कंगना ने बॉलीवुड में अपना मुकाम खुद बनाया है। 2020 में भी उनकी हिस्टोरिक फिल्म तेजस फ्लोर पे आने वाली है। Sanjay Raut कौन है? एक पपेट? कौन है Sanjay Raut? Shiv Sena, सॉरी शिवसेना, शिवसेना, शिवसेना का प्रवक्ता, यानी जिसकी सरकार है उसका प्रवक्ता है। How dare you, तुम कैसे मना कर सकते हो किसी को आने से मुंबई में? अगर कोविड नहीं होता तो मैं खुद चैलेंज करके आ जाता, तुम रोक लेते मुझे। क्या बात कर रहे हो? मुंबई तुम्हारे बाप की है या फिर जो तुम्हारे पार्टी की चरण वंदना करेगा वही मुंबई में रहेगा? इस तरह का शर्मनाक काम शिवसेना ही कर सकती है। और शिवसेना ने किया क्या है? पालघर के संतों की जांच होनी चाहिए थी प्रॉपर ढंग से, वो तो इनसे हो नहीं रहा है। तुम्हारे स्टेट में संतों की लिंचिंग हो जा रही है, तुमसे संभल नहीं रहा है, तुमसे कोविड संभल नहीं रहा है, तुमसे सुशांत सिंह राजपूत केस के बारे में कोई कार्रवाई हो नहीं रही है। तो भाई सवाल तुमसे नहीं पूछेंगे तो क्या मैं मार्स पे बैठे हुए किसी आदमी से पूछूं या थैनोस से पूछूं कि भाई चुटकी बजाओ, कम से कम दुनिया ही खत्म कर दो यार? क्या मजाक चल रहा है देश में?
और सोचिए, एक पूरा का पूरा सेक्शन है जो चरण वंदना करने पे उतरा हुआ है, और मगर ये जो है भक्ति नहीं है। मोदी समर्थकों के लिए उलूल जुलूल बात करने वाले लोग, वो तमाम लोग लौट गए हैं। World best CM Uddhav Thackeray, Uddhav Thackeray. ना मुंबई संभल रही है, ना महाराष्ट्र संभल रहा है, और ना ही संतों को न्याय इनसे दिया जा रहा है। CBI inquiry for Palghar saints, Palghar के संतों के लिए सीबीआई इंक्वायरी की मांग चल रही है। Twitter पे नंबर वन ट्रेंड कर रहा है। जानते हैं क्यों? क्योंकि उम्मीद नहीं है। और नंबर वन Twitter पे ट्रेंड कर रहा है, मतलब समझ लीजिए कि कितना बड़ा लार्ज चंक में लोगों ने इसको ट्रेंड कराया होगा। मगर क्यों? क्योंकि महाराष्ट्र सरकार पे भरोसा नहीं है, महाराष्ट्र पुलिस पे लोगों का भरोसा नहीं। कैसे होगा भरोसा? उस संत की हंसी कोई भूल सकता है जिसे महाराष्ट्र पुलिस के लोगों ने ही भीड़ के हवाले कर दिया कि मार दो, यही ड्यूटी थी ना। फिर सवाल भी तुमसे कोई ना पूछे, और सवाल पूछे तो Sanjay Raut को क्या मुंबई मत आना। तो बात तो सही है। फिर अगर मुंबई नहीं आना तो भाई मुंबई कहां है? पीओके में है। कहां है मुंबई? भारत में है। आजाद भारत में ही उसका समागम हुआ था। महाराष्ट्र शिवाजी का गढ़, क्या वो हिंदुस्तान का हिस्सा नहीं है? कौन होते हैं? और क्या shiv sena ने ऑफिशियली Sanjay Raut के उस बयान को खारिज किया, या उस महाअघाड़ी के एनसीपी के नेता या फिर किसी कांग्रेसी ने खारिज किया? नहीं किया। जब आप खारिज नहीं किए यानी उनके बयान का आपने समर्थन किया है, तो फिर भाई पब्लिक सवाल ना पूछे तुमसे, तुम गुंडे हो, गुंडा ही चलेगा, दाऊद गैंग हो, मैंने कौन हो तुम? दाऊद इब्राहिम भी यह औकात नहीं रखता था कि मुंबई में मत आना, यानी तुम हो सकता है तब दाऊद से भी बड़े होगे। तुम हो कौन? प्रवक्ता ही हो ना, shiv sena के ऑफिशियल प्रवक्ता हो ना। तो मैं ऑफिशियल लाइन मानू ना shiv sena की, कि shiv sena के ऑफिशियल प्रवक्ता का कहना है कि कंगना नहीं आ सकती, क्योंकि कंगना ने यह बोल दिया कि भाई मुंबई पुलिस पे भरोसा नहीं है, महाराष्ट्र में डर लगता है। बिल्कुल सही बात है, मुझे भी महाराष्ट्र में डर लगेगा जाने से। जब संतों की हत्या हो सकती है जिनके पास ना हथियार है ना कुछ है, उनकी मॉब लिंचिंग हो सकती है और पुलिस ही करवा रही थी, वो तो सामने दिखा ना, सब तो सामने है। मैं तो यही कहूंगा कि पुलिस ने मॉब लिंचिंग करवाया है, क्यों ना बोलूं मैं? तो भाई तुम मुझे नहीं आने दोगे अभिषेक तिवारी को, फिर तो फिर तो तुम नहीं आने दोगे ना, तो फिर तो गुंडागर्दी ही कहलाएगा ना। क्योंकि भारत के संविधान के अनुसार, जहां तक मुझे पता है, बाबा साहब के संविधान के अनुसार अखंड भारत जो भी इस वक्त जहां पे है, मैं कहीं भी बेरोक रोक टोक आ जा सकता हूं, काम कर सकता हूं, नौकरी कर सकता हूं, पढ़ा सकता हूं, पढ़ सकता हूं, कहीं भी आ जाके। सही बात है ना?
मगर तुम तो कह रहे हो कि नहीं आना है, तो इसको तो गुंडई ही बोलेंगे ना। डिसाइड कर लें दर्शक क्या है, गुंडई है क्या है। बाकी shiv sena का जय जय श्री राम होगा जल्दी। जय श्री राम दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को, वीडियो को शेयर कीजिए।